हेलो एवरीवन, तो हम लोग आ गए हैं आज करने के लिए practice set 27। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है चैप्टर नंबर 10 का practice set 27। But practice set चालू करने से पहले प्रैक्टिस सेट में हमें करना क्या है वो मैं आपको पहले बेसिक्स में बताऊंगी, उसके बाद आप फटाफट फटाफट प्रैक्टिस सेट भी सॉल्व कर लोगे। तो देखते हैं एडिंग, इसमें आपको 4 रूल्स का अप्लाई करना। अगर इक्वेशन में, मतलब अगर क्वेश्चन में आपका दिया रहेगा माइनस, क्या दिया रहेगा अगर क्वेश्चन में आपको माइनस, तो आपको क्या करना है, ऐड। क्वेश्चन में अगर दिया रहेगा आपको माइनस तो आपको करना है adding the same number to both the side, मतलब उसका अपोजिट साइन आपको यूज करना है। अगर क्वेश्चन में दिया रहेगा सब्ट्रैक्शन मतलब माइनस, तो आपको क्या यूज करना है, प्लस का। ओके, और multiply both the side by the same number. अगर इक्वेशन में आपको दिया रहेगा डिवीजन तो आपको क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लिकेशन। ठीक है, और अगर क्वेश्चन में दिया रहेगा डिवीजन तो आपको क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन। और अगर दिया रहेगा मल्टीप्लिकेशन तो आपको क्या करना है, डिवीजन। तो ये चार रूल्स आपको याद करना होगा। याद क्या, बहुत इजी है, आप क्वेश्चन जब मैं आपको कराऊंगी तो आपको साथ में समझ में आ जाएगा। क्या करना है आपको, adding the same number to both the side, subtracting the same number from both the side, और multiplying both the side by the same number, और dividing both the side by same number. Okay, now next, अब प्रैक्टिस सेट का question number 1, rewrite the following using a letter. Okay, क्या करना है हमें, इससे इक्वेशंस बनाना है हमें। ओके, इक्वेशन बनाना है। तो फर्स्ट क्या बोला है आपका, फर्स्ट क्या बोला है, एक मिनट, हाँ, हम्म, फर्स्ट क्या बोला है, the sum of a certain number and three. Certain number मतलब क्या, हमें वेरिएबल अज्यूम करना है। कोई भी सर्टेन नंबर क्या होता है, एक्स वाई जेड, मतलब ए टू जेड, मतलब ए से लेके ए टू जेड, ये सब हमारा क्या है, वेरिएबल है। ओके, क्या है आपका वेरिएबल। तो किसी भी एक वेरिएबल का यूज करके हमें इक्वेशन फॉर्म करना है। तो फर्स्ट क्या बोला है, the sum of a certain number and 3। तो सर्टेन नंबर क्या हो गया आपका, एक्स। तो बोलेंगे हम let, let the certain number be x. Okay, क्या किया हमने, let the certain number be x. तो क्या बन जाएगा इक्वेशन हमारा, एक्स प्लस 3।
बस दैट्स ऑल, हो गया आपका। इतना ही करना है मिस, इतना इजी है। यस, सो इजी। सेकंड क्या बोला है क्वेश्चन में लिखा होता है कि आपको करना क्या है, the different obtained by subtracting from 11, मतलब कोई तो वेरिएबल है, कोई तो डिफरेंट ऑब्टेन है जिसको हमें x से 11 से सब्ट्रैक्ट करना है। तो डिफरेंट मतलब माइनस, सब्ट्रैक्टिंग मतलब माइनस। ओके, तो क्या करेंगे हम, let let the another number, let the, यहाँ लिखोगे आप another number be x। Okay, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, x माइनस इलेवन हो गया। ओके, थर्ड थर्ड देखेंगे, थर्ड थर्ड देखेंगे फटाफट एकदम स्पीड में करेंगे। द प्रोडक्ट ऑफ 15, मतलब प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, और किसका करना है, 15 का, अनदर नंबर का यूज करके। तो क्या लिखेंगे, same, let the another number, another number be x। Okay, आपने क्या अज्यूम किया कि जो अनदर नंबर है वो क्या है, x है। तो क्या बन जाएगा यहाँ पे, क्या आ जाएगा, 15 into x। Okay, that is 15x हो गया। बस इतना ही करना है आपको। फोर क्या है, four times a number is 24, मतलब कोई तो नंबर है जो आपका वेरिएबल है उसको फोर टाइम्स क्या करना है आपको, मल्टीप्लाई करना है, और उसका वैल्यू क्या है आपका 24। ओके, इसको अगर सॉल्व करोगे आप, आइए देखते हैं। यहाँ पे मैं लिखती हूँ four, four, let let the number be, number be x। Okay, let the number be x। तो फोर टाइम्स बोला है, मतलब four x is equal to क्या हो गया, 24, बस हो गया। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर वन होता है फिनिश। क्वेश्चन नंबर वन हमने फिनिश कर लिया। Okay, now move the second question. यहाँ पे find out which operation must be done on the both side of this equation in order solve them. Okay, अब इस इक्वेशंस को, इस सम्स को हमें सॉल्व कैसे करना है, फटाफट देखो। X plus nine is equal to eleven. मैंने क्या कहा था, अगर क्वेश्चन में प्लस हो तो आप क्या करोगे, माइनस। तो आपको यहाँ पे रूल लिखना है, रूल क्या लिखोगे आप यहाँ पे, x प्लस नाइन, थोड़ा प्लेस छोड़ दो और यहाँ पे इलेवन, ठीक है। और आपने क्या किया, यहाँ पे क्या करेंगे हम, सब्ट्रैक्टिंग Subtracting both the side, subtracting both the side by minus nine. Okay, क्या किया हमने? माइनस नाइन से क्या किया? सब्ट्रैक्ट किया, ठीक है। जिससे प्लस रहेगा x के पास में, x के पास जो भी नंबर रहेगा डियर, चाहे वो प्लस में हो, चाहे वो माइनस में हो, चाहे वो डिवीजन में हो, चाहे वो मल्टीप्लिकेशन में, आपको उसका उल्टा लेना है ऑपरेशन और उसी से आपको माइनस प्लस या मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है। जिससे आपको x क्या मिल जाएगा? सेपरेट, मतलब x के पास से सारे टर्म क्या हो जाएंगे? हट जाएंगे और आपका x क्या हो जाएगा? सिंगल। इलेवन में से नाइन गया, टू बचेगा। यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? x is equal to two. That is your, that is your क्या हो जाएगा आपका ये फाइनल आंसर, ठीक है। ठीक है, इजी है ना, बहुत इजी है ना। लाइए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया है। x minus four is equal to nine. क्या करोगे आप? माइनस फोर है ना, तो क्या क्या करोगे आप? प्लस फोर। तो यहाँ पे आप लिखोगे सोल्यूशन, सोल्यूशन x लिखना, माइनस फोर लिखना, माइनस फोर तो क्या करोगे आप? प्लस फोर। और अगर लेफ्ट में दिया प्लस तो राइट में भी देने का plus. Okay, same same condition apply होगा। यहाँ पे लिखोगे आप adding, adding both the side, side by plus four. Okay, add किया हमने, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अभी? माइनस प्लस कैंसल, x क्या हो गया? अकेला हो गया, प्लस जीरो, नाइन प्लस फोर हो जाएगा आपका थर्टीन, और यहाँ पे फाइनल आंसर आपका हो जाएगा x is equal to thirteen. Okay, hmm, okay, first second solve कर लिया हमने। थर्ड देखते हैं, थर्ड, थर्ड वन, थर्ड क्या दिया है आपका? देखो देखो देखो, eight x is equal to twenty four, eight x is equal to twenty four लिखेंगे यहाँ पे, eight x is equal to twenty four. अब यहाँ पे x के साथ में क्या हुआ है? मल्टीप्लिकेशन, तो आप क्या करोगे? <laughs> डिवीजन, सॉरी, ओके, आप लिखोगे यहाँ पे solution eight x is equal to twenty four और डिवाइड किससे करोगे? एट से ही करना है आपको। ओके, क्या अप्लाई किया आपने? Dividing, dividing both the side, both the side by 8। Okay, इससे क्या हो गया हमारा 8 8 कैंसल और x क्या हो गया सिंगल, और 8 के टेबल में 24 कितने बार आता है, एट फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, एट फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। के सारे बच्चे बहुत स्मार्ट है, फटाफट सॉल्व कर रहे होंगे, मैं जानती हूँ। ओके, थर्ड हो गया आपका। फोर्थ क्या दिया हुआ है, x upon six is equal to three. Four करते हैं, एक्स अपॉन, एक्स अपॉन वापस चेक कर लेते हैं क्वेश्चन हम, x upon six is equal to three. Okay, x upon six is equal to three. अब बताओ फटाफट इसमें क्या दिया हुआ है, 6 दिया हुआ है, मतलब x का ऑपरेशन क्या किया है इसमें, डिवीजन। तो आप क्या करोगे, मल्टीप्लिकेशन। क्या करोगे, मल्टीप्लिकेशन। यहाँ पे लिख दो आप multiply, multiply by both the side, both the, both the side 6, okay, by 6। Okay, चलो मल्टीप्लाई करते हैं, फटाफट मल्टीप्लाई करते हैं। x अपॉन सिक्स इंटू सिक्स, अगर लेफ्ट में किया मल्टीप्लिकेशन तो राइट में भी करेंगे मल्टीप्लिकेशन, तो थ्री इंटू सिक्स हो गया ये भी। ना यहाँ पे सिक्स सिक्स कैंसल, क्या हो गया कैंसल, तो यहाँ पे क्या बचा आपका x, x is equal to क्या बन जाएगा आपका यहाँ पे 18। ओके, हमारा क्वेश्चन नंबर 2 भी होता है सॉल्व। क्वेश्चन नंबर 2 भी हमने फटाफट सॉल्व कर लिया। ओके, नाउ थर्ड क्वेश्चन, वाओ बहुत इजी है। नंबर्स दिए हुए हैं 4, इक्वेशंस दिया हुआ है 4, और वैल्यू ऑफ द वेरिएबल की वैल्यू भी आपको दी है। आपको सिर्फ लिखना है यस या नो, यस या नो, मतलब ये जो वैल्यू वेरिएबल दिया है यहाँ पे पुट करने पर क्या ये लेफ्ट और राइट साइड इक्वल होता है? अगर होता है तो यस, अगर नहीं होता तो नो। चलो फटाफट चेक करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट वाला क्या क्वेश्चन है, y minus three is equal to eleven. Put क्या बोलना है पुट करने के लिए, put y is equal to 3, मतलब y की जगह पे आपको क्या पुट करना है बट, बच-, बच्चा, 3, क्या 3 पुट करना है। तो y की जगह मैं 3 रखा, 3 3 इज इक्वल टू 11, और क्या आ गया है 3 इज इक्वल टू 11। इक्वल है क्या नहीं, तो लिखोगे आप यहाँ पे left hand side is not equal to right hand side. तो जब सॉल्व नहीं हुआ तो क्या आएगा, नो। देखो एक सम्स किया हुआ था बट फिर भी हमने एक बार रीचेक कर लिया। नाउ सेकेंड, सेकेंड देखो, 17 is equal to n plus 7। क्या पुट करने बोला है? पुट, यहाँ लिखोगे आप put n is equal to 10। तो जहां पे n है वहां क्या लिखना है आपको? 10। क्या लिखोगे डियर स्टूडेंट? 10। तो 10 प्लस 7 कितना हो जाएगा? 17 इज इक्वल टू 70। अरे सेम आ गया है ना, 17 भी सेम आ गया, 17 भी सेम, मतलब आपका लेफ्ट भी सेम आपका राइट भी सेम। तो आंसर क्या आ जाएगा? यस आ जाएगा। यस, यहाँ पे आप लिखोगे left hand side is equal to right hand side. यहाँ पे क्या लिखोगे आप? यस, यस लिखना है आपको। थर्ड, थर्ड क्या दिया हुआ है? 30 इज इक्वल टू 5x। क्या पुट करना है? फटाफट पुट करो। Put x is equal to 6, तो 30 इज इक्वल टू 5, x की जगह पे क्या आएगा? 6 आएगा, तो ये हो जाएगा 30 इज इक्वल टू 30। यहाँ पे भी सेम आ गया, मतलब left hand side is equal to right hand side. तो ये भी आपका क्या आ जाएगा? यस, क्या आ जाएगा आपका? यस। आई थिंक ये विजिबल नहीं होगा तो मैं इसको ग्रीन से कर देती हूँ। Yes, okay. Now fourth, fourth क्या दिया है? M upon two is equal to equal to 14। क्या करोगे आप? Put m is equal to 7। तो जब आप m की जगह पे 7 लिखो तो ये क्या हो जाएगा? 7 upon two is equal to 14। तो आपको क्या करना है यहाँ पे? 7 को 2 से डिवाइड करना है, तो क्या आ जाएगा? 2 थ्री ज़ा सिक्स, 1 बचेगा यहाँ पे, पॉइंट लगाओगे आप 0, तो ये हो जाएगा आपका फाइव ज़ा और ये हो जाएगा आपका 10। तो कितना आ गया आपका? 3.5 इज इक्वल टू 14। सेम है क्या? नहीं है सेम, मतलब इज नॉट इक्वल टू। तो आप यहाँ पे लिखोगे left hand side is not equal to right hand side. तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 फिनिश कर लिया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 4। ओके, तब तक के लिए bye bye bye. Do like, do share and subscribe this your favourite YouTube channel. Bye student, bye.